तो पहले कबने प्लोट को बना लेते हैं, प्लोट कैसा दिखाई गे रहा है, एक छोटा सा रेक्टैंगल है, कम से कम स्पेस इस्ते माल हो, ऐसा बना रहा हूं, तो A, B, A यहां से कर लेका है, क्योंकि A, B, C, D, तो यह हो गया 6 cm और यह हो गया 8 cm, और यह ऐसा पेपर पर दिखाई दे रहा है, और हमें actual length of the line ने कालना है, और actual area of the clock में कालना है, तो, since the map is drawn to scale, क्या scale है अपना? 1 इस्टू 50,000, therefore, k, जिसको हम बोलेगे scale factor, scale factor हमने k मान लिया है, is equal to 50,000, तो, क्यों हमें कालना है, पहला वाला part है length of the diagonal, पहले तो, पेपर में diagonal जो आ रहा है, वो निकाल लेटे हैं, AC as shown on map, क्या हो जाएगा? उसे अम्रक करेंगे, अंदर रूट AB square plus BC square, यह map वाला है, और यह भी दियारों में की map में ऐसा है, और तो AB square कितना है? 6 square, यह कितना है? 8 square, तो यह 36 हो जिया, 64 हो गया, जोड़का आ गया 100, अंदर रूट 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 आ गया 10 cm, length of diagonal on map आ गया 10 cm, therefore, actual length of diagonal, इसी of the plot, भी चाना मिदेते है, वह तहले map है, यहां पर plot है, इसी 20 क्या हो जाएगा? A multiplied by 10 cm, तो भी आजाएगा 50,000 to 10, तो यह जो data आ रहा है, यह cm में आ रहा है, अब हम इसे km से change में चरेंगे, तो 50,000 to 10 divided by 100 multiplied by 1000, तो सब कुछ में आ रहा है, तो सब कुछ में आ गया, फिर में आने के बाद सब कुछ, 1000 से divided किया, तो हमारा किलो में अंसर आ गया, जो आ जाएगा calculate होकर 5 km, आप देट सकते हैं किसी लोगी को सारे 3, तो 5 जी गया है, सारे 5 जी गया है, सारे 5 जी गया है, सारे cancel हो जाने है, तो फर्स पार्ट हम लोग calculate कर चुके है, तो जो लेंथ आप दाइनल केशी on the land will be 5 km, अब दूसरा पावर से है, क्या, अरिया अफ दाफ दाफ लोग, आप में अरिया क्या होगा है क्या, अरिया क्या होगा है क्या है, तो लेंथ मुल्टिप्लाइट ब्रेथ, 8 इंटो 6, is equal to 48 cm square, लेकिने बच्चों, जब हम लोग length, मतलब paper length से plot length में जाते हैं, actual area में जाते हैं, तो हम लोग calculate क्या है करते हैं, k से, और जब हम लोग area, paper area से actual area में जाते हैं, तो हम लोग multiply करते हैं, k square से, अब लोग यहां पर use करेंगे, actual area, of the plot, is equal to, k square, multiplied by, area, of the plot, on the map, तो k कितना है, 50,000, का square, multiplied by, 48, और यह आकरा आएगा, centimeter square में, अब हम इसे kilometer square में, तो पहले, 100 into 1000 से, divide कियागा, यही 100 into 1000, जो बार divide होगा, 50,000, multiplied by, 50,000, multiplied by, 48, divided by 100 into 1000, divided by 100 into 1000, तो पर आप इसे solve करेंगे, तो यहां जागा कितना, 12 kilometer square, यह हमारा answer है, तो actual gentle diagonal, 5 kilometer, और actual area,